हेलो एवरीवन, यह Unit-7 का सेकेंड लेक्चर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे introduction to CPM and PERT techniques. Last video lecture में हम लोगों ने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के बारे में पढ़ा था। आज हम लोग पढ़ेंगे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट टेक्निक्स के बारे में। सबसे पहले है नेटवर्क एनालिसिस। नेटवर्क एनालिसिस क्या होता है? नेटवर्क एनालिसिस या techniques are used for planning and scheduling of projects. हम लोग प्रोजेक्ट के शेड्यूलिंग के लिए और प्लानिंग के लिए नेटवर्क एनालिसिस या नेटवर्क टेक्निक का यूज करते हैं। CPM और PERT दोनों नेटवर्क टेक्निक के ही टाइप हैं। CPM and PERT are network techniques use in project management. हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट टर्म के बारे में पढ़ेंगे जो कि आगे आने वाले प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में आपकी मदद करेंगे। सबसे पहला होता है Network Diagram। इसको हम लोग एरो डायग्राम भी कहते हैं। आपको हर जगह इस तरह का कुछ डायग्राम दिखाई देगा। इसको हम लोग क्या कहते हैं? Network Diagram या एरो डायग्राम। क्या होता है यह? It is a graphical representation of project. किसी भी प्रोजेक्ट का यह एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है and it consist of series of activities arranged in a logical sequence and show the inter relationship between the activities. Network diagram या इसको आप एरो डायग्राम भी कह सकते हैं, यह किसी भी प्रोजेक्ट का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है जो कि डिफरेंट एक्टिविटीज को दिखाता है और साथ ही साथ उनके बीच का एक रिलेशनशिप को भी दिखाया जाता है इस Network Diagram में। अब आता है यहाँ पर टर्म एक्टिविटीज। आप लोगों ने देखा होगा यहाँ लिखा हुआ एक्टिविटीज। क्या होता है activities? An activity is the actual performance of a task. कोई भी टास्क आप परफॉर्म करते, करते हैं किसी भी प्रोजेक्ट में तो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा activity. An activity consumes times and resources. कोई भी activity टाइम और रिसोर्सेज दोनों कंज्यूम करता है। आप एक एग्जाम्पल के लिए ले सकते हैं बिल्डिंग ए वॉल। आप कोई दीवार बनाते हैं, यह क्या कहलाएगा? यह activity कहलाएगा, क्योंकि आपको दीवार को बनाने में समय भी लगेगा और साथ ही साथ रिसोर्सेस भी लगेगा। प्लास्टरिंग ए वॉल, किसी दीवार को आप प्लास्टर करते हैं, वो भी एक activity कहलाएगा। पेंटिंग ए वॉल, किसी दीवार को आप रंगते हैं, पेंट करते हैं, क्या कहलाएगा? एक activity कहलाएगा। किसी भी प्रोजेक्ट में बहुत सारे activity होते हैं। एग्जाम्पल के लिए लीजिए, आपका प्रोजेक्ट है, जबकि जैसा कि हम लोगों ने लास्ट वीडियो लेक्चर में जाना था प्रोजेक्ट किसको कहते हैं, तो प्रोजेक्ट का एक एग्जाम्पल ले लीजिए, कंस्ट्रक्शन ऑफ ए बिल्डिंग। ठीक है, कंस्ट्रक्शन ऑफ ए बिल्डिंग।
ये आपका एक प्रोजेक्ट है। इस प्रोजेक्ट में बहुत सारे activity होंगे, जैसे कि दीवार बनाना, प्लास्टर करना, पेंट करना, फर्श बनाना, बहुत सारे activity होंगी, छत का ढलाई करना, इस तरह बहुत सारे activity होंगे। तो हर एक activity जो होता है कुछ टाइम कंज्यूम करता है, साथ ही साथ कुछ रिसोर्स भी कंज्यूम करता है। किसी भी activity को हम लोग डायग्राम में, एरो डायग्राम या Network Diagram जो भी आप लोग कहिए, यहाँ पे Network Diagram या एरो डायग्राम में हम लोग एरो से रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ आपको जितने भी एरो दिख रहे हैं इस डायग्राम में, ये सारे एरो क्या दिखा रहे हैं आपको? Activity दिखा रहे हैं। ठीक है, ये सभी के सभी क्या दिखा रहे हैं? Activity. यहाँ टोटल कितने activity हो गए? वन, टू, थ्री, फोर और फाइव। कहने का मतलब हुआ इस प्रोजेक्ट में टोटल पांच activity है। इस तरह से आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एरो के ये वाले पोर्शन को हम लोग टेल कहते हैं, एरो का ये वाला पोर्शन हेड कहलाता है। ठीक है, ये वाला स्टार्ट हुआ, activity का स्टार्टिंग पॉइंट ये हुआ और ये हुआ activity का एंडिंग पॉइंट। ठीक है, एंड। तो जो activity का स्टार्ट और एंड होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? Event कहते हैं। सपोज कीजिए आप किसी दीवार को पेंट कर रहे हैं, तो पेंटिंग ए वॉल क्या है? एक activity है। पेंटिंग ए वॉल क्या है? Activity है। लेकिन स्टार्ट पेंटिंग, जैसे ही आप पेंट करना स्टार्ट कीजिएगा वो क्या कहलाएगा? एक Event कहलाएगा। और जैसे ही आप पेंट करना खत्म कीजिएगा, जैसे finish painting is an event. Example के लिए यहाँ देखिए, ये activity है जिसको हम लोगों ने एरो से दिखाया गया है। हमारा activity क्या है? पेंटिंग। लेकिन जब आप पेंटिंग स्टार्ट किए इसको हम लोग क्या कहेंगे? Event. जब आप पेंटिंग फिनिश किए, फिनिश किए तो इसका क्या कहेंगे आप? इसको कहेंगे एक Event. ठीक है, तो activity का स्टार्टिंग और एंडिंग दोनों क्या होता है? एक Event होता है। क्लियर है आप लोग को? आगे चलते हैं। Path, ठीक है, an unbroken chain of activities between two event is called path. Suppose कीजिए आपका दो Event है, वन और Event फाइव, तो इसके बीच जो activity का ये वाला अनब्रोकन Path है, ये वाला, ठीक है, अनब्रोकन चेन जो ऑफ activity जो है, इसको हम लोग क्या कहेंगे? Path कहेंगे। तो हमारे पास यहाँ दो Path हैं, एक Path हो गया आपका ए सी ई और दूसरा Path हो गया बी डी और ई। ठीक है, इस दोनों Path के थ्रू आप अपने प्रोजेक्ट को क्या कर सकते हैं? कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है, आपका प्रोजेक्ट एक पे स्टार्ट हो रहा है, Event वन पे आपका स्टार्ट हो रहा है और पांच पे क्या हो रहा है? खत्म हो रहा है। तो आप पहले ए कीजिए, फिर सी कीजिए, फिर ई कीजिए, आपका क्या हो जाएगा? प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा। या आप पहले तो बी कीजिए, फिर डी कीजिए और फिर ई कीजिए, आपका प्रोजेक्ट क्या हो जाएगा? कंप्लीट हो जाएगा। तो ये जो आपका अनब्रोकन चेन ऑफ एक्टिविटीज है, इसको हम लोग क्या कहेंगे? Path. सपोज कीजिए इसको आप Path वन भी कह सकते हैं और इसको आप लोग Path टू भी कर सकते हैं। अब इसमें एक पाथ होता है वो Critical Path होता है, ठीक है। एक पाथ होता है वो क्या कहलाता है, Critical Path. कौन सा पाथ Critical Path होगा ये हम लोग आगे देखेंगे, ठीक है। तो यहां पर आता है एक ड्यूरेशन। अब क्या होता है duration? It is the estimated और actual time required to complete a task और एन activity. किसी भी टास्क या activity को कंप्लीट करने में जो समय लगता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, ड्यूरेशन कहते हैं। जैसे सपोज कीजिए activity बी है, इसका ड्यूरेशन यहाँ पे लिखा रहेगा, जैसे दो दिन लगता है तो यहाँ पे हम लोग दो दिन लिख देंगे। activity डी है, इसको कंप्लीट करने में दो दिन का, तीन दिन का समय लगता है तो यहाँ पे हम लोग थ्री लिख देते हैं। activity ए है, इसको कंप्लीट करने में वन, एक दिन का समय लगता है, वन डे, तो यहाँ वन लिख दीजिए। चार है, इसको लिखिए यहाँ चार लिख दीजिए, ठीक है। मतलब activity सी को कंप्लीट करने में चार दिन का समय लगता है। activity ई को कंप्लीट करने में तीन दिन का समय लगता है, तो यहाँ पे थ्री डेज लिख दीजिए। ये क्या हो जाएगा, इसका ड्यूरेशन हो जाएगा activity का। तो किसी भी टास्क या activity को कंप्लीट करने में जो समय लगता है वो उसका ड्यूरेशन कहलाता है। पूरे प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में जो समय लगेगा उसको हम लोग क्या कहेंगे, प्रोजेक्ट ड्यूरेशन। प्रोजेक्ट ड्यूरेशन, किसी भी प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में जो समय लगता है। आगे चलते हैं। अब आता है एक डमी activity. डमी activity क्या किसको कहते हैं? जैसा कि हम लोगों ने पहले डिस्कस किया कि किसी भी activity में रिसोर्स और समय लगता है, ठीक है। लेकिन कभी-कभी कुछ activity ऐसे होते हैं जिसमें कोई समय और रिसोर्सेज कंज्यूम नहीं होता है, वो सिर्फ एक दूसरे का जो डिपेंडेंसी होता है उसको दिखाने का काम करता है। An activity which only show the dependency of one activity over the other, ठीक है, but does not consume time और resources is called dummy activity. ऐसे activity को हम लोग डॉटेड लाइन से दिखाते हैं। कहीं भी आपको देखिएगा अगर Network Diagram या एरो डायग्राम में डॉटेड इस तरह से कुछ डॉटेड एरो से आपको activity दिखाया जाए तो आप समझिएगा यह डमी activity है, यह डमी activity है। इसमें न तो आपको कुछ रिसोर्स लगेगा न ही इसमें टाइम कंज्यूम होगा। सपोज कीजिए एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग समझते हैं, कोई activity है पी, क्यू, आर और एस, चार activity है। Activity R is preceded by activity P and Q, मतलब activity आर किस पर डिपेंड करता है, पी पे डिपेंड करता है और क्यू पे डिपेंड करता है। जबकि activity एस किस पर डिपेंड करता है, सिर्फ क्यू पे, while activity S is preceded by Q only. Suppose कीजिए ये हमारा activity आर, ये हमारा activity आर, ये डिपेंड करता है किस पर, पी पे साथ ही साथ किस पर डिपेंड करता है आपका? क्यू पे, दो पे। लेकिन एस क्या करता है? एस सिर्फ क्यू पे डिपेंड करता है। अगर यहाँ से हम लोग एस निकालेंगे तो ये हमारा जो Network Diagram है ये गलत हो जाएगा। ये हमारा Network Diagram क्या है? गलत Network Diagram है। इस तरह पॉसिबल नहीं है इसको बनाना, क्योंकि एस यहाँ पे देखिएगा पी पे डिपेंड करेगा, क्यू पे भी डिपेंड कर रहा है। तो हम लोग कुछ इस तरह से इसको ड्रॉ करते हैं। देखिए हमारा activity आर है यहाँ पर, activity आर ये डिपेंड किया आपका पी पे और साथ ही साथ क्यू पे, और इसको हम लोग यहाँ से एक डमी activity से ज्वाइन कर दिए और यहाँ पे बना दिए हम लोग activity एस। अब देखिए activity एस किस पर डिपेंड कर रहा है? सिर्फ क्यू पे, और जबकि activity आर डिपेंड कर रहा है पी पे और क्यू पे, दोनों पे, और साथ ही इसको बीच में एक डमी activity हम लोग ऐड कर दिए हैं। तो डमी activity का काम क्या है? सिर्फ डिपेंडेंसी दिखा रहा है। यह न तो कोई कंज्यूम कर रहा है टाइम को और न ही कंज्यूम कर रहा है किसी रिसोर्स को। क्लियर है? इसको हम लोग डमी activity कहते हैं। आगे चलते हैं। अब आता है Critical Path. Critical Path किसको कहते हैं? It is the sequence of activities which decide the total project duration. किसी भी प्रोजेक्ट ड्यूरेशन को अगर हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं तो आपके Critical Path पे जितने भी एक्टिविटीज आ रहे हैं सबके ड्यूरेशन को क्या कीजिए, ऐड कर दीजिए। ठीक है, अगर हम लोग को प्रोजेक्ट ड्यूरेशन कैलकुलेट करना है तो आपका Critical Path पहले डिसाइड कीजिए और उसमें जितने भी activity आ रहे हैं सबके ड्यूरेशन को क्या कर दीजिए, ऐड कर दीजिए। ठीक है, तो आपका प्रोजेक्ट ड्यूरेशन मिल जाएगा। तो Critical Path is formed by critical activities. Critical Path पे जो जो activity होगा उसको हम लोग क्रिटिकल activity कहेंगे। और Critical Path consumes maximum resources. सबसे अधिक रिसोर्स किसमें कंज्यूम होता है? Critical Path में। It is the longest path and consume maximum time. Critical Path क्या होता है? लॉन्गेस्ट पाथ होता है और मैक्सिमम टाइम कंज्यूम करता है। Critical Path पे जो होता है जितनी भी activity सबका फ्लोट क्या होता है? जीरो होता है। आगे आप लोग को डिस्कस करेंगे कि फ्लोट किसको कहते हैं। अभी आप लोग याद रख लीजिए कि Critical Path का जो होता है फ्लोट वो जीरो होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ये हर एग्जाम में आप लोग को देखने मिल जाएगा कि क्रिटिकल activity और Critical Path इनका फ्लोट क्या होता है? जीरो होता है। The expected completion dates cannot be met if any one critical activity is delay. Suppose कीजिए आपका कोई Critical Path है जैसे ए, बी, सी और ई, ये आपका Critical Path है। Activity A, activity B, activity C और activity E, ये क्या कहलाएगा? क्रिटिकल activity कहलाएगा। ये सभी क्या कहलाएँगे? Critical activity. Critical Path पे जो भी activity होगा उसको हम लोग क्रिटिकल activity कहेंगे। और इस सबके ड्यूरेशन को आप लोग जोड़ दीजिएगा, जितने भी क्रिटिकल activity का ड्यूरेशन है, तो आपका क्या मिल जाएगा? Project duration. Project duration. अगर इस Critical activity में कोई भी activity अगर डिले होता है तो आपका टोटल जो प्रोजेक्ट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, डिले हो जाएगा। आप अपने कंप्लीशन डेट को कंप्लीट नहीं कर पाइएगा अपने प्रोजेक्ट को, ठीक है। तो आपके Critical activity में कोई भी डिले नहीं होना चाहिए। तो आप लोग समझ गए Critical Path क्या होता है। Critical Path is the formed by critical activity, it is the sequence of activities we decide the total project duration. तो अगर आपसे कोई पूछे कि टोटल प्रोजेक्ट ड्यूरेशन आप लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो आप लोग बोलिए Critical Path के activity के ड्यूरेशन को ऐड करके। क्लियर है? आगे चलते हैं। अब यहाँ कुछ टाइम्स आता है जो कि जैसे कि ई एस टी आप लोग हर जगह देखिएगा, earliest start time, earliest finish time, latest finish time, latest start time. क्या होता है? सबसे पहला है आपका अर्लीएस्ट स्टार्ट टाइम, इसको हम लोग शॉर्ट में क्या कहते हैं, ई एस टी। क्या कहते हैं हम लोग इसको, ई एस टी। क्या होता है अर्लीएस्ट स्टार्ट टाइम? मीन्स कोई भी activity को जल्दी से जल्दी हम कब स्टार्ट कर सकते हैं, कोई भी activity को जल्द से जल्द हम कब स्टार्ट कर सकते हैं, उसे हम लोग बोलेंगे अर्लीएस्ट स्टार्ट टाइम। ये हम लोग फॉरवर्ड पास में, ठीक है, फॉरवर्ड पास में हम लोग ई एस टी को कैलकुलेट करते हैं। फॉरवर्ड पास क्या होता है आगे न्यूमेरिकल्स के थ्रू आप लोग को हम बताएँगे, ठीक है। अब आता है E F T, earliest finish time. कोई भी activity जल्द से जल्द हम कब कंप्लीट कर सकते हैं उसे क्या बोलेंगे, अर्लीएस्ट फिनिश टाइम, ई एफ टी। कोई भी activity जल्दी से जल्दी ज-, हम लोग कब कंप्लीट कर सकते हैं उसे बोलेंगे अर्लीएस्ट फिनिश टाइम। इसका ये फॉर्मूला होता है earliest finish time is equal to earliest start time plus duration of that activity. याद रखिएगा, आगे न्यूमेरिकल्स में काम आएँगे। आगे है लेटेस्ट फिनिश टाइम, इसको हम लोग एल एफ टी भी कहते हैं। मीन्स कोई भी activity को लेट से लेट हम कब फिनिश कर सकते हैं उसे बोलेंगे लेटेस्ट फिनिश टाइम, ठीक है। इसे हम लोग बैकवर्ड पास में कैलकुलेट करते हैं। क्या होता है बैकवर्ड पास, आगे न्यूमेरिकल के थ्रू आप लोग को समझाएँगे। अगला है आप लोग का लेटेस्ट स्टार्ट टाइम, इसको हम लोग शॉर्ट में एल एस टी भी कहते हैं। कोई भी activity को लेट से लेट हम कब स्टार्ट कर सकते हैं उसे बोलेंगे लेटेस्ट स्टार्ट टाइम, ठीक है। हम ये भी कह सकते हैं कि कोई भी activity कितना डिले किया जा सकता है स्टार्ट करने में कि उससे आपको ओवरऑल प्रोजेक्ट ड्यूरेशन पे कोई फर्क ना पड़े, उसे भी हम लोग लेटेस्ट स्टार्ट टाइम कहते हैं। इसका फॉर्मूला होता है एल एस टी बराबर latest finish time minus duration of that activity. देखिए यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे हम लोग माइनस दिए हैं। ये latest start time is equal to latest finish time minus duration of that activity. इसे हम लोग बैकवर्ड पास में कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। बैकवर्ड पास में क्या होता है ये बैकवर्ड पास, आगे न्यूमेरिकल में हम लोग आप लोग को समझाएँगे।
ठीक है, अब आता है एक फ्लोट एंड Slack. क्या होता है float? It is the extra time over and above its duration which an activity can consume without delaying the project. ठीक है, it is the extra time over and above its duration which an activity can consume without delaying the project. आपका जो समय दिया गया है उससे आप कितना एक्स्ट्रा समय आप ले सकते हैं, ठीक है, जिससे कि आपके प्रोजेक्ट ड्यूरेशन पे कोई फर्क ना पड़े। सपोज कीजिए आप कोई एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किए आज करने के लिए, आपको समय दिया गया है 5 दिन का, लेकिन आपको पता है कोई activity करने में आपको 3 दिन ही समय लगता है, ठीक है, तो आप 2 दिन रेस्ट भी कर सकते हैं या धीरे-धीरे भी कर सकते हैं। तो 2 दिन जो आपको समय दिया गया है उस समय के कारण आपको जो है एक्स्ट्रा टाइम दिया गया है, जिस कारण आपको अगर डिले भी करते हैं 2 दिन का तो आपके प्रोजेक्ट ड्यूरेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, फ्लोट हम लोग जनरली यूज करते हैं CPM में। CPM मतलब Critical Path method, और Slack हम लोग यूज किसमें करते हैं? PERT में यूज करते हैं। बट दोनों का मीनिंग क्या है? सेम है। यहाँ कुछ फॉर्मूला दिए गए हैं टोटल फ्लोट के बारे में, फ्री फ्लोट के बारे में, इंडिपेंडेंट फ्लोट के बारे में। हम डिटेल में नहीं जाएँगे क्योंकि आपका सिलेबस में सिर्फ इंट्रोडक्शन पार्ट दिया हुआ है। ठीक है, तो ये फॉर्मूला आप लोग याद रखिएगा, total float is equal to L F T. L F T मतलब जो हम लोग पिछले स्लाइड में देखे थे, latest finish time minus earliest finish time, और आप ये भी हो सकता है latest start time minus earliest start time. ठीक है, फ्री फ्लोट का डेफिनेशन क्या होता है? Total float minus L F T minus E S T of head event. Independent float का क्या होता है डेफिनेशन या formula? Free float minus L F T minus E S T of tail event. ठीक है, टेल Event हेड Event किसको कहते हैं आपको पता होगा। अगर कोई activity ऐसा दिया हुआ है, इस साइड वाले को कहेंगे टेल Event और इस साइड वाले को कहेंगे हेड Event। ये फॉर्मूला को आप लोग याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में जनरली ये फॉर्मूला पूछे जाते हैं 1 मार्क्स में आपके एग्जाम में, और आगे न्यूमेरिकल्स में भी आप लोग को जरूरत पड़ेंगे। तो नेक्स्ट आपका है Critical Path method, इसी को हम लोग शॉर्ट में कहते हैं CPM। ठीक है, यह क्या है? एक प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का टेक्निक है that derives the Critical Path. जैसा कि हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि Critical Path क्या होता है, तो Critical Path हम लोग किससे फाउंड करते हैं? CPM से फाउंड करते हैं। It is the management technique that derives the Critical Path and also identifies the earliest and latest time these activities can start and finish without impacting the project end date. तो Critical Path method क्या है, CPM क्या है? यह एक टेक्निक है जिससे कि हम लोग क्रिटिकल, Critical Path को आइडेंटिफाई करते हैं और साथ ही साथ हम लोग अर्लीस्ट टाइम और लेटेस्ट टाइम का पता लगाते हैं, जिससे कि activity आप लोग स्टार्ट कर सकते हैं without impacting the project end date. ठीक है, एडवांटेज क्या क्या है आपका CPM का?
CPM provides a graphical view of the project. Overall project का आपको एक ग्राफिकल व्यू देता है। It predicts the time required to complete the project. इससे हम लोग ये पता लगा सकते हैं कि किसी भी प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में कितना समय लगेगा। कहने का मतलब ये है कि हम लोग प्रोजेक्ट ड्यूरेशन के बारे में पता लगा सकते हैं। It helps in planning the time schedule. Time schedule को प्लानिंग करने में हमें हेल्प मिलता है CPM से। Better and details planning is possible with the help of CPM. CPM की मदद से हम लोग अच्छा प्लानिंग कर सकते हैं। एप्लीकेशन कहाँ कहाँ है? देखिए CPM मेनली जो आपको यूज होता है वहाँ यूज होता है जहाँ पे आप लोग रिपीटेटिव वर्क कहते हैं, जैसे कि किसी बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। ये क्या है कि रिपीटेटिव वर्क है। आप बहुत सारे बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन हमेशा करते रहते हैं, मतलब ये बार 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 होते रहता है। तो रिपीटेटिव वर्क जहाँ होता है वहाँ पे हम लोग CPM यूज करते हैं। जैसे CPM is frequently used in construction industry to help organize and schedule activities like construction of dam, construction of building complex, construction of highway. मतलब जो रिपीट हो रहा है, बार बार काम होते रहता है, उसमें हम लोग क्या यूज करते हैं? CPM यूज करते हैं। साथ ही साथ मेंटेनेंस के काम में भी हम लोग CPM यूज करते हैं। सेटिंग ऑफ ऑयल रिफाइनरी और पावर प्लांट, इसमें भी हम लोग CPM का यूज करते हैं। कॉस्ट कंट्रोल किसी प्रोजेक्ट का करना है तो इसमें भी हम लोग CPM critical path method का यूज कर सकते हैं। आगे आता है आप लोग का PERT। देखिए ये CPM और PERT एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है, बट आपका जो सिलेबस दिया गया है मैनेजमेंट का, इसमें सिर्फ आप लोग को इंट्रोडक्शन पार्ट ही पढ़ना है। आपका जो एग्जाम का क्वेश्चंस भी आएंगे वो भी स्टार्टिंग के इंट्रोडक्शन लेवल के ही क्वेश्चन आएंगे। ये मैकेनिकल इंजीनियरिंग में बहुत ही डिटेल में पढ़ना रहता है, ठीक है, ऑपरेशन रिसर्च में। लेकिन आप लोग का इंट्रोडक्शन है, इसलिए हम लोग सिर्फ डिफिनेशन लेवल पे ही पढ़ाई कर रहे हैं, डिटेल में नहीं जा रहे हैं। PERT क्या होता है, इसको हम लोग डिटेल में कहते हैं program evaluation and review technique, ठीक है, program evaluation and review technique, short में PERT, PERT। It is used for scheduling and controlling the projects where activity time could not be estimated with certainty. इसका क्या मतलब हुआ कि देखिए CPM में क्या होता था, हम लोग उस तरह के प्रोजेक्ट को यूज करने लगाते थे CPM को जहां पे हमको activity का टाइम क्या है क्लियर पता रहता था कि ये काम को करने में हमको चार दिन का समय लगेगा। सपोज कीजिए किसी दीवार को आप पेंट कर रहे हैं, तो ये activity आप बहुत बार करते हैं तो आपको पता चल जाता है कि अच्छा इतना बड़ा दीवार है तो इसको पेंट करने में कितना समय लगेगा, हम कैलकुलेट कर सकते हैं। मान के चलिए फोर डेज। तो इसमें आप लोग CPM यूज कर सकते हैं जो बार बार activity यूज कर रहे हैं। लेकिन कुछ activity ऐसे होते हैं जो आप फर्स्ट टाइम करते हैं, जिसके बारे में आपको पता ही नहीं लगता है इसमें कितना समय लगने वाला है हमको, उसमें activity ड्यूरेशन आपको एग्जैक्ट पता नहीं होता।
तो वैसे में हम लोग क्या यूज करते हैं, PERT यूज करते हैं। ठीक है, PERT यूज करते हैं। जैसे आप लोग रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम ले लीजिए, जब आप रिसर्च और डेवलपमेंट करते हैं तो आपको पता नहीं रहता है कि आपको कितना समय लगने वाला है। किसी डिफेंस का आप प्रोजेक्ट कर रहे हैं, सपोज कीजिए आप कोई फाइटर प्लेन बना रहे हैं, फाइटर प्लेन सपोज कीजिए सुखोई, सुखोई या मिग जैसा जो फाइटर प्लेन होता है उस तरह का आप कोई नया एक फाइटर प्लेन इंडिया बना रहा है, उसको पता नहीं रहता है कि इसमें दो साल लगेगा कि तीन साल लगेगा। किसी नए प्रोजेक्ट में आप किसी नए प्रोडक्ट का आप प्रोटोटाइप डेवलप कर रहे हैं, तो उसमें भी आपको पता नहीं रहेगा कि आप इसमें कितना समय लगने वाला है, activity का एग्जैक्ट ड्यूरेशन क्या होगा। ठीक है, तो उस सब चीज़ों में हम लोग क्या करते हैं, PERT का यूज करते हैं, program evaluation and review technique का। इसका एडवांटेज क्या है, it provides an analytical approach to the achievement of an objective. ये हम लोग को एक एनालिटिकल अप्रोच प्रोवाइड करता है। PERT establish sequence of activities in their inter relationship. ठीक है, it provides a logical plan for formulating a realistic schedule of the activities. इससे हम लोग एक रियलिस्टिक शेड्यूल प्राप्त कर सकते हैं। A PERT chart makes planning large project easier. किसी बड़े प्रोजेक्ट का जो प्लानिंग होता है इससे आसान हो जाता है PERT की मदद से। एप्लीकेशन पहले ही बोल चुके हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में यूज होता है, मिसाइल काउंटडाउन में यूज होता है, design and fabrication of space flight, क्योंकि हम लोग हमेशा स्पेस फ्लाइट रेगुलर तो नहीं बनाते हैं ना, फ्रीक्वेंट तो नहीं बनाते हैं, एक नए तरीके से हमेशा रिसर्च एंड डेवलपमेंट चलते रहता है इस समय, इसलिए हम लोग इसमें PERT का यूज करते हैं। Designing a prototype of a machine, development of supersonic planes, end of month closing accounting reports, तो इसमें हम लोग क्या यूज करते हैं, PERT का यूज करते हैं। यहाँ दिया हुआ है PERT और CPM के बीच का डिफरेंस, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप वीवीआई लिख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम में। जो आपका SBT का एग्जाम होता है पॉलिटेक्निक का, इसमें आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं, फोर मार्क्स में जनरली पूछे जाते हैं डिफरेंस, PERT और CPM का डिफरेंस। अगर चार मार्क्स में पूछा तो मिनिमम आपको चार डिफरेंस लिखना है, छः मार्क्स में पूछा तो मिनिमम छः आप लोग को लिखना ही लिखना है। ठीक है, तो पहला डिफरेंस क्या है, it is use to manage uncertain activities of a project. जैसा कि हम आप लोग को बताएँ, अनसर्टेन एक्टिविटीज क्या होता है, जिसका कि हम लोग को एग्जैक्ट ड्यूरेशन पता नहीं हो। अगर उस तरह के एक्टिविटीज को हमको मैनेज करना है तो हम लोग PERT का यूज करेंगे। और CPM का यूज कब करेंगे, जब हमको वेल डिफाइंड एक्टिविटीज हो, मतलब उसका एक्टिविटीज का समय हमको पहले से पता हो, ड्यूरेशन हमको पहले से पता हो, उसमें हम लोग क्या यूज करेंगे, CPM, critical path method हम लोग यूज करेंगे। ये जो होता है PERT आपका, ये आपका इवेंट ओरिएंटेड होता है, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है, जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उसमें आपको ये मिल जाएगा हमेशा कि PERT आपका इवेंट ओरिएंटेड होता है और CPM क्या होता है, activity ओरिएंटेड होता है। ठीक है, CPM क्या होता है? Activity ओरिएंटेड। याद रखिएगा, जैसे एसी होता है ना, घर में आप लोग एसी लगाते हैं तो एसी मतलब ए हो गया आपका activity और सी का मतलब हो गया CPM, ठीक है। Activity मतलब CPM हो जाएगा, activity ओरिएंटेड मतलब CPM, ठीक है। जैसे घर में आप लोग एसी यूज करते हैं ना, याद रखने के लिए आपको सिर्फ बता रहे हैं। जैसे मैंने बताया कि आप लोग को कि आपका PERT क्या होता है, Event ओरिएंटेड होता है, और CPM क्या होता है, activity ओरिएंटेड होता है। हर एक आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इसके ऊपर ऑब्जेक्टिव मिल सकता है। तो आप लोग कैसे याद रखिएगा, घर में आप लोग क्या यूज करते हैं, एसी यूज करते हैं। एसी को फुल फॉर्म क्या होता है, एयर कंडीशनर। ए का मतलब हुआ activity और सी का मतलब हुआ CPM, critical path method, मतलब critical path method activity oriented है। ये जो होता है आपका PERT, ये प्रोबेबिलिस्टिक मॉडल पे काम करता है, ठीक है, और ये आपका डिटर्मिनिस्टिक मॉडल पे काम करता है। इसमें हम लोग तीन टाइम एस्टिमेट करते हैं, ऑप्टिमिस्टिक टाइम, पेसिमिस्टिक टाइम और मोस्ट लाइकली टाइम। इसमें सिर्फ हम लोग एक टाइम एस्टिमेट करते हैं, ठीक है। मैनेजमेंट ऑफ अनप्रिडिक्टेबल एक्टिविटीज, इसमें हम लोग अनप्रिडिक्टेबल एक्टिविटीज का मैनेजमेंट करते हैं, इसमें हम लोग प्रिडिक्टेबल एक्टिविटीज का मैनेजमेंट करते हैं। जैसा कि पहले ही बता चुके हैं, इसमें जो हमारा जॉब होता है नॉन रिपीटेटिव होता है, इसमें हमारा जॉब क्या होता है, रिपीटेटिव होता है। Suitable for research and development project, suitable for non research project like civil construction work etcetera. इसमें हम लोग Slack यूज करते हैं, जबकि इसमें हम लोग फ्लोट यूज करते हैं, ठीक है। तो ये था आपका introduction of CPM and PERT technique. आगे के लेक्चर में हम लोग CPM के ऊपर जो आपका सिंपल नेटवर्क प्रॉब्लम है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you.